सानी लियोनी अपनी प्रोफेशनल लाइफ के साथ साथ अपनी पर्सनल लाइफ को भी काफी एहमेद देती हैं। उन्हें अपने बच्चों के साथ वक्त बिताना, उनके साथ खेलना खुदना फोटोस लेना काफी पसंद है। इस वक्त सनी अपने तीन बच्चे और अपने पती डैनिल वेबर के साथ एक खुशाल जिन्दगी जी रहे हैं लेकिन आपको बता दे सनी लियोनी के लिए ये सफर आसान नहीं था सनी लियोनी के तीन बच्चे हैं जिन में से नोवा और अशर सरोगेसी के जरिये पैदा हुए हैं जबकि बड़ी बेटी नीशा गोदली हुई है हालनी में सनी ने अपनी सरोगेसी के इमोशनल प्रक्रिया पर बाते की दरसल सरोगेसी की जर्नी सनी और डैनियल के लिए बेहत मुश्किल भरी रही इस दौरान उनके दो अजन में बच्चों की डैद भी हुई बॉलिवुड बबल्स के साथ हुए एक इंटर्व्यू में सनी लेओनी ने बताया है कि उनकी सरोगेसी देर साल में पूरी हुई हम सरोगेसी की प्रक्रिया से गुजर रहे थे जिसमें बहुत समय लगता है शुरुवात से अंत तक लगभग डेड़ साल लग जाता है उसी दोरान जब सरोगेसी प्लान के मताबिक नहीं चल रही थी तब हमने सोचा कि क्यों ना हम बच्चा गोद ले ले हमारे पास छह अंडे थे जिन में से चार लड़कियों के और दो लड़कों के थे एक थे वो बच नहीं पाए उनमें बेबी पेदा नहीं हो सकी यह वास्तों में दिल तोड़ देने वाला था आप एक असफलता की तरह महसूस करते हैं आपको ऐसा महसूस होता है जिससे आप हार गए हैं आप बहुत लो और अपसेट फील करते हैं इसके बाद सनी और उनके पते डैनियल मुंबई के सैंट कैथिन अनाता श्रम गए और वहाँ पर बच्चा अडॉप करने की सोची इस पर सनी बताती है जब हम वहाँ गए तो हमने बच्चों को देखा और मैं सोच रही थी क्यों होना हम बच्चा गोद ले लें क्या अंतर है वो भी हमारा ही होगा हम जेनेटीकली जुड़े नहीं हैं पर दिल से जुड़े हैं फिर हमने गोद लेने की प्रक्रियाश शुरू की क्योंकि सरोगेसी काम नहीं कर पा रही थी इसमें भी समय लगता है पेपर वर्क और थोड दनियल वेबर की चे साल के बेटी नीशा और उनके बेटे नवा और अशर थीन साल के ही वैसे आपको बता दे सनी लिओन ने जी बच्ची नीशा को गोद लिया है उससे अडॉप करने के पहले कई पडिवार रिजेक्त कर चुके थी दरसल निशा के दबेवे रंग के बच्चों के साथ बेहत खुशाल जिन्दगी जी रही है और वोने अच्छी परवलिश देने की कोशिश कर रही है बले ही सनी ने अपने तीनों बच्चों को जन्म नहीं दिया है लेकिन वो एक बहतरीन मा होने के सबी फर्ज निभाती है उनकी बच्चों के साथ करें कजब खबरी